नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं SSC MTS exam 2021। आज है 18 अक्टूबर 2021, सेकंड शिफ्ट के टॉप एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो दोस्तों मैथ, जी के, रीजनिंग के उन सभी क्वेश्चंस को देखने वाले हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप सभी को बता दें, अगर आप SSC MTS की staff selection commission multitasking staff की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यारो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ SSC MTS के स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। इसके बाद हम एसएससी जीडी के लिए भी आपके लिए क्लास ला रहे हैं और आपके लिए डिस्क्रिप्टिव पेपर की क्लासेस भी स्टार्ट की जाएंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों आज का पहला सवाल है अपना, हाल ही में किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है? देखिए बैंक की बात करें तो ये आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना जो शुरू की है ये की है बैंक ऑफ बड़ौदा ने। किसने की है? बैंक ऑफ बड़ौदा ने आत्मनिर्भर महिला स्वर्ण योजना शुरू की है। आपसे पूछ सकता है जो योनो ऐप है, कौन सा ऐप है? योनो ऐप है, ये किस बैंक ने शुरुआत की है इसकी? तो इसका सही जवाब है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। क्या है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने योनोवैक्स, योनो ऐप की शुरुआत की है। और बात करें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तो इसका 1955 में इसकी स्थापना यानी कि राष्ट्रीयकरण हुआ था। यह पहले इंपीरियल बैंक के नाम से जानी जाती थी। इसी तरीके से आपसे आरबीआई के बारे में पूछ सकता है, जो आरबीआई बैंक है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर हम आपके लिए छोड़ते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा RBI reserve bank of India की स्थापना कब हुई थी। इसकी जो सिफारिश की गई थी आरबीआई की, यंग हिल्टन कमीशन आयोग की सिफारिश पर इसकी स्थापना की गई थी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रसिद्ध खिलाड़ी के जन्मदिन खिलाड़ी का जन्मदिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो देखिए सबसे जो चर्चित हैं मेजर ध्यानचंद, जिनका जन्म 29 अगस्त को हुआ था। कब हुआ था? 29 अगस्त को हुआ था, मतलब तो 29 अगस्त के दिन ही मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं जो कि आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकता है, तो उन एग्जाम उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों उनमें से कुछ इम्पोर्टेंट हैं, जैसे आपका 5 जून के बारे में पूछा जाता है। 5 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। 8 अक्टूबर को एयरफोर्स डे मनाया जाता है। 4 दिसंबर को नेवी डे मनाया जाता है। 15 जनवरी को आर्मी डे मनाया जाता है। तो ये सभी डेज इन दिनों में मनाए जाते हैं। कुछ और भी डेज हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं, आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। जैसे आपसे पूछ लेता है 1 मई को क्या मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय लेबर डे, मजदूर दिवस मनाया जाता है।
एक जुलाई को डॉक्टर्स डे मनाया जाता है। बारह मई को नर्स एंड मिडवाइफ यानी कि नर्स दिवस मनाया जाता है। तो ये भी क्वेश्चन, जैसे नौ जनवरी को विश्व प्रवासी दिवस मनाया जाता है, चौदह सितंबर को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। तो ये क्वेश्चंस भी आपसे पूछ सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि डब्ल्यू ई एफ, जो डब्ल्यू ई एफ है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 आयोजित कहाँ किया जाएगा? तो इसका सही जवाब है दोस्तों सिंगापुर के अंदर। कहाँ पर किया जाएगा? सिंगापुर के अंदर 2021 में इसका आयोजन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रीजनिंग का क्वेश्चन है, आसान सा सवाल है, ऐसे प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। देखिए क्या है, डी ए आर ई को ए डी ई आर लिखा जाता है, तो रीक को इसी प्रकार क्या लिखा जाएगा? तो आप ऐसे लिख सकते हैं डी ए आर ई, ठीक है। ये क्या लिखा जाता है, ए डी ई आर लिखा जाता है, यानी कि आर को यहाँ, ई को यहाँ, डी को यहाँ, ए को यहाँ, इस तरीके से चल रहा है, मतलब क्रॉस के अंदर चल रहा है। तो रीक को क्या लिखा जाएगा, आर डबल ई के। देखिए क्या लिखा जाएगा, रीक, आर डबल ई के, क्लियर है। तो आर यहाँ आएगा, ई यहाँ आएगा, के यहाँ आएगा, ई यहाँ आएगा, तो इसका मतलब क्या बन के आया आपका, ई आर के ई, ये बन के आएगा। तो ई आर के ई आपका लिखा जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मैथ का सवाल है, गणित का सवाल है, आसान सा सवाल है। दीपक और उनके पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात छः अनुपात एक है। यदि पाँच वर्ष बाद यह अनुपात सात अनुपात दो हो जाए तो वर्तमान आयु, पुत्र की वर्तमान आयु क्या होगी? देखिए सीधा सीधा सवाल है। सबसे पहले हम बात करेंगे दीपक की और पुत्र की आयु क्या है, छः अनुपात एक, यानी कि हम मान लेंगे छः एक्स बटे एक्स। पाँच वर्ष बाद दोनों की आयु में पाँच पाँच जोड़ दीजिए, कितना हो जाता है, सात बटा दो हो जाता है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन छः दूनी बारह एक्स प्लस पाँच दूनी दस, और ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर सात एक्स प्लस का सात पंजे पैंतीस हो जाएगा। तो बारह एक्स में से सात एक्स को घटा देंगे तो भैया कितना बचेगा, पाँच एक्स बचेगा। क्लियर है। अब यहाँ इसको घटाएंगे तो पैंतीस में से ये गया तो पच्चीस बचेगा, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच आ गई। क्लियर है, कितनी आई एक्स की वैल्यू, तो एक्स का मान आ गया भैया निकल कर कितना, पाँच आ गया। ठीक है, अब आपसे पूछा क्या है, पुत्र की वर्तमान आयु क्या है, तो पुत्र की देखिए दीपक की और पुत्र की, पुत, दीपक की आयु मानी थी छः और पुत्र की मानी थी एक, यानी कि एक्स, तो एक्स बराबर कितना हो गया, पाँच वर्ष हो गया। अगर आपसे दीपक की आयु पूछता तो क्या कर देते हम, दीपक की आयु छः एक्स यानी कि छः पंजे तीस, क्या हो जाता, छः पंजे तीस वर्ष आपका सही जवाब होता। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? देखिए केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान की बात करें तो ये शिमला के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? शिमला के अंदर स्थित है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। ठीक है, अब आपसे पूछ लेता चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो ये कहाँ पर स्थित है आपका चावल अनुसंधान केंद्र? कटक के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? कटक के अंदर। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार किससे संबंधित है? देखिए गोल्डन पेन ऑफ फ्रीडम पुरस्कार ये जो संबंधित है ये पत्रकारिता के क्षेत्र से संबंधित है। किसके क्षेत्र से संबंधित है? पत्रकारिता के क्षेत्र से संबंधित है। आपसे पूछ सकता है ग्रैमी अवार्ड किससे संबंधित है, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। देखते हैं कौन-कौन इसका सही जवाब दे पाता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा किस वैज्ञानिक द्वारा दी गई? देखिए इसका तो आपने पढ़ा भी होगा, N H upon two pi R, इस तरीके से पढ़ा होगा। ठीक है, मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं और उनका चक्कर जो परिक्रमण काल होता है वो N H upon two pi R का गुणनफल, N H upon two pi का गुणनफल होता है। इस तरीके से आपने पढ़ा होगा। तो जो परमाणु का संरचना की अवधारणा है ये किस वैज्ञानिक द्वारा दी गई है? तो ये नील्स बोर के द्वारा दी गई है। किसके द्वारा दी गई है? नील्स बोर ने। हालांकि इसको रदरफोर्ड ने भी दिया था, लेकिन उनकी इतनी सक्सेस नहीं थी जितनी की अवधारणा नील्स बोर की सफल हुई थी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टीवी के रिमोट में कौन सी तरंग होती है? देखिए टीवी के रिमोट की बात करें जिसके अंदर होती है आपकी अवरक्त किरणें होती हैं। कौन सी किरणें होती हैं दोस्तों? अवरक्त किरणें होती हैं जो कि टीवी के रिमोट के अंदर होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यदि अर्न ई ए आर एन को जी सी टी पी लिखा जाता है तो उसी कोड में नियर को क्या लिखा जाएगा? इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो आप लोग समझ लीजिए अर्न ई ए आर एन, ऐसे मैं मतलब जब भी कोडिंग रिकॉर्डिंग का सवाल आए आप नंबरिंग करना स्टार्ट कीजिए। ई आता है पाँच पर, जी आता है सात पर, प्लस का टू हो रहा है भैया, क्लियर है। ए आता है एक पर, सी आता है तीन पर, प्लस का टू हो रहा है, क्लियर है भैया। आर आता है अठारह पर और टी आता है बीस पर, प्लस का टू हो रहा है, क्लियर है भाई। एन आता है चौदह पर और पी आता है सोलह पर, प्लस का टू हो रहा है, क्लियर है। यानी कि सारे के सारे एलिमेंट में दो ऐड करते जाइए आप। तो हम यहाँ पर देखें तो नियर में एन आता है चौदह पर, ई आता है पाँच पर, ए आता है एक पर और आर आता है अठारह पर। सब में दो जोड़िए, चौदह और दो सोलह, सोलह पर कौन सा नंबर आता है? पी आता है। पाँच और दो सात, सात पर क्या आता है? जी आता है। ए एक पर आता है, एक और दो तीन, तीन पर क्या आता है? सी आता है। अठारह और दो बीस, बीस पर क्या आता है? टी आता है, यानी पी जी सी टी। यानी कि हम नियर को क्या लिखेंगे? नियर को लिखेंगे पी जी सी टी लिखेंगे और यही क्या हो जाएगा आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गणित का सवाल है, आसान सा सवाल है।
किसी विद्यालय में कुल विद्यार्थियों का सत्तर प्रतिशत लड़कियां हैं तो लड़कों की संख्या पाँच सौ दस है, तो विद्यालय में कुल विद्यार्थियों की संख्या क्या है? देखिए अगर विद्यालय की बात करें लड़के और लड़कियों की तो दोनों मिला के सौ परसेंट होंगे, क्लियर है। उसमें से गर्ल्स कितनी हो गई भाई? गर्ल्स हो गई सत्तर परसेंट, यानी कि बॉयज़ कितने बचे? तीस परसेंट। बॉयज़ कितने बचे? तीस परसेंट, यानी कि तीस परसेंट का मीनिंग कितना दे रखा है भाई? पाँच सौ दस। तो विद्यालय में कुल विद्यार्थी कितने थे? सौ परसेंट की वैल्यू निकाल देंगे, तो यानी कि पाँच सौ दस बटे तीस गुणे सौ, यही तो होगा। जीरो से गया जीरो और सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह का सौ से गुणा करेंगे तो वन सेवन डबल जीरो। तो कुल मिलाकर लड़कों की जो संख्या, कुल मिलाकर विद्यार्थियों की जो संख्या होगी वो कितनी होगी? सत्रह सौ होगी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रेडियोधर्मी प्रदूषण मापने की इकाई क्या है? देखिए इनका पूरा नाम था हेनरी बेकरेल। क्या था? हेनरी बेकरेल। तो जो रेडियोधर्मी बेकरेल, रेडियोधर्मी प्रदूषण मापने की जो इकाई है वो क्या है? हेनरी बेकरेल है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अहमदाबाद स्थित अभय घाट किसका समाधि स्थल है? देखिए आपसे पूछ सकता है अभय घाट, आपसे पूछ सकता है किसान घाट किसका है, तो लाल बहादुर शास्त्री, चौधरी चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह। ठीक, लाल बहादुर शास्त्री का क्या है? विजय घाट है। क्या है? विजय घाट। आपसे पूछ सकता है चित्रा भूमि किसकी है, तो चित्रा भूमि है आपका डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की। आपसे पूछ सकता है, जैसे पूछ ले आपसे शांतिवन किसका है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। राजघाट किसका है, तो महात्मा गांधी का। इसी तरीके से अभय घाट किसका है, मोरारजी देसाई का। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाणभट्ट किस सम्राट के दरबारी कवि थे, तो इसका सही जवाब है दोस्तों हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। आप लोगों के लिए क्वेश्चन छोड़ते हैं, बताइएगा मेगस्थनीज किसके दरबारी कवि थे? दरबारी कवि तो नहीं है थे, लेकिन मेगस्थनीज किसके शासनकाल में दरबार में रहते थे जो विदेश से बाहर मतलब बाहर से आए थे। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.